Hello friends, आप सभी का welcome है आपके अपने ही चैनल target win fantasy पर। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं Mumbai Indians versus Royal Challengers Bangalore IPL T twenty match preview. तो यहाँ पर कल शाम को साढ़े सात बजे ये मैच खेला जाएगा एमसी स्टेडियम पुणे पर। तो इस मैच में पिच रिपोर्ट क्या रहने वाले हैं और कौन-कौन सी टीम का कौन-कौन सी स्ट्रेंथ और वीकनेसेस है और साथ में कौन-कौन से प्लेयर आपके लिए स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग पर अच्छी चॉइस होंगे, साथ में कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी चॉइस, सारे बात हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो पर। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले बात करते हैं पिच रिपोर्ट की। तो यहाँ पर आपको पता ही है कि सारे जो चार ग्राउंड्स पर मैच खेला जाएगा तो वहाँ पर पाँच पिचेस रहेंगे हर एक ग्राउंड पर। तो कौन सी ग्राउंड पिच पर मैच हो रहा है तो वो आपको टॉस से पाँच या दस सात मिनट पहले पता लग जाएगा। तो वो न्यूज़ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो जाइए। टेलीग्राम पर जाइए, वहाँ पर सर्च कीजिए at the rate target win fantasy, वहाँ से आप ज्वाइन हो सकते हैं। अगर आपको लिंक चाहिए तो आप हमारे वीडियो की डिस्क्रिप्शन में से लिंक लेकर वहाँ से भी ज्वाइन हो सकते हैं। तो सेकंड में बात करें, यहाँ से ये ब्लैक सॉइल का पिच रहेंगे जैसा कि हमारे मोतेरा स्टेडियम का है। तो वहाँ पर हाई स्कोरिंग ग्राउंड रहने वाले हैं। स्क्वायर एंड स्ट्रेट बाउंड्री छोटा है तो इसलिए यहाँ पर रन ज़्यादा बनेंगे। एवरेज स्कोर आप देख सकते हैं यहाँ पर 165 प्लस का है, मतलब यहाँ पर 170 180 तक स्कोर जा सकते हैं। लेकिन पिछला मैच में ज़्यादा स्कोर नहीं हुए, इसका मतलब ये नहीं है कि इस मैच में स्कोर नहीं होंगे, इस मैच में हाई स्कोरिंग मैच जाने वाले हैं। तो यहाँ पर बैटिंग फर्स्ट लास्ट आठ मैच में चार बार बैटिंग फर्स्ट ऑन किया है, तो इसमें टॉस इतना मैटर नहीं करता है। तो यहाँ पर लास्ट पाँच मैचेस की बात करें तो पेसर ने थर्टी नाइन विकेट्स और साथ में स्पिनर ने अठारह विकेट निकाल चुके हैं। तो टेलीग्राम की बात तो हमने पहले ही कर चुके हैं। अभी बात करते हैं हेड टू हेड स्टैट्स की। तो इकतीस बार अभी तक मुंबई और आरसीबी ने सामने सामने हुए हैं, तो उनमें से मुंबई ने उन्नीस बार और साथ में आरसीबी ने बारह बार ये मैच जीता है। तो इसलिए मुंबई का पल्ला थोड़ा भारी रहेंगे। लेकिन यहाँ पर एक बात आपको बताऊँ कि मुंबई जो है आपके माने उनकी लास्ट तीन मैचेस हार चुके हैं, तो इसलिए इस मैच को मतलब जैसे तैसे करके कमबैक करना चाहेंगे। साथ में यहाँ पर दूसरी दूसरी साइड पर यहाँ पर है आरसीबी। तो आरसीबी की बात करें, आरसीबी जीता है लास्ट मैच को, लेकिन इनको भी मतलब मैच जीतने का जो कि है एक कॉन्फिडेंस रहेंगे, जैसे कि ये लास्ट मैच जीत कर आ रहा है। तो अभी बात करते हैं मुंबई की जो प्रॉबल प्लेइंग एक सही रहने वाले हैं। यहाँ पर रोहित और ईशान किशन ओपन करेंगे, साथ में नंबर थ्री पर रहेंगे सूर्य कुमार यादव, उसके बाद टीवी मतलब तिलक वर्मा, नंबर पाँच पर डुअल बेबिस। हालांकि डुअल बेबिस पिछला मैच में नंबर थ्री पर आए, आए थे क्योंकि पावर प्ले पर हिटिंग करने के लिए इनको भेजा गया था। उसके बाद नंबर सिक्स पर है पोलार्ड। यहाँ पर डैनियल सैम्स और फाबियन एलन में कोई एक खेलने वाला है, क्योंकि डैनियल सैम्स पिछला मैच में एक ओवर में ही मैच पलट कर गए थे। एक ओवर में इनको 35 रन्स पड़े थे पैट कमिंस की बैट से, जो कि एक प्रॉपर बैट्समैन नहीं है, तो इसलिए टीम इसको बाहर कर सकती है। डैनियल सैम्स की जगह फैबियन एलन को खिला सकता है, नहीं तो डैनियल सैम्स को फिर से एक मौका जरूर दे सकते हैं। तो वो बात हम टेलीग्राम पर कर लेंगे।
बात करते हैं नंबर एट की, यहाँ पर टाइमल मिल्स है। नंबर नाइन पर आपको देखने को मिलेंगे मुर्गन अश्विन, उसके बाद बुमराह और एंड में बसिल थम्पी। तो फ्रेंड्स यहाँ से कौन कौन से प्लेयर आपके लिए मस्ट पिक रहेंगे, बात करते हैं यहाँ से ईशान किशन है, सूर्य कुमार यादव है, तिलक वर्मा है, पोलार्ड है, सॉरी पोलार्ड नहीं, यहाँ से मुर्गन अश्विन है और बुमराह है। तो फ्रेंड्स एक बात आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि आरसीबी के अगेंस्ट मुंबई का जब जब मैच हुआ है तो सूर्य कुमार यादव और पोलार्ड ने बहुत ही अच्छे परफॉर्मेंस किया था, तो इसलिए इन दोनों प्लेयर को आपको वॉच कर करके रखना पड़ेगा। रोहित शर्मा की बात करें, अच्छा खासा फॉर्म में नहीं है, इसलिए हम इनको अभी के लिए इग्नोर करके चल रहे हैं। लेकिन रोहित शर्मा है, कभी भी कुछ भी कर सकता है, शायद इस मैच को अच्छा खेल जाए तो टीम का अच्छा होगा। हम देखेंगे इसको टीम में रखना चाहेंगे कि नहीं, क्योंकि क्रेडिट का इशू आएंगे तो उससे मतलब अकॉर्डिंग टू क्रेडिट इशू हम टीम बनाएंगे, एंड में वो बात करेंगे हम। तो यहाँ पर बात करें आरसीबी की जो प्रॉब्लम प्लेइंग सही रहने वाले हैं, अनुज रावत और फाफ डुप्लेसी दोनों ओपन करेंगे। उसके बाद है विराट कोहली, जो किंग कोहली है हमारे, बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, थोड़ा थोड़ा करके रन कर रहे हैं, लेकिन पिछला मैच में मतलब रन आउट हो गए थे, नहीं वो राजस्थान मैच पर रन आउट हो गए थे, पिछले मैच में थोड़ा स्कोर करके गए थे। मैक्सवेल नंबर फोर पर ये सीधा सीधा मतलब प्लेइंग एक्सरसाइज में आ जाएंगे, क्वारंटाइन इनका पूरा हो गया है। उसके बाद है दिनेश कार्तिक, जो कि एक फिनिशर के रूप में खेल रहा है आरसीबी के अंदर। उसके बाद डेविड विली है, हसरंगा, शाहबाज अहमद पिछला मैच में अच्छी इनिंग्स खेल के टीम को जिताया था। उसके बाद है हर्षल पटेल, मोहम्मद सिराज और आकाशदीप। तो फ्रेंड यहाँ से कौन कौन से प्लेयर आपके टीम में होना चाहिए मस्ट भी, Faf du Plessis, Virat Kohli, Maxwell, क्योंकि मैक्सवेल की रिकॉर्ड्स बहुत ही अच्छा है मुंबई के अगेंस्ट। अगर आप चाहे तो ईशान किशन के साथ दिनेश कार्तिक को भी रख सकते हो। अगर आरसीबी चेस कर रहे हैं तो डीके को जरूर टीम में रखिए। उसके बाद हर्षल पटेल, सिराज और हसरंगा, तो ये प्लेयर्स आपके लिए स्मॉल लीग पर एक मस्ट पिक की रूप में देखने वाले हैं। तो यहाँ पर बात करते हैं मैच विनर प्रेडिक्शन की। तो मुंबई ने यहाँ पर 50% और आरसीबी को 50% रखा है, क्योंकि दोनों टीम ही इस मैच को जीते जीतना चाहेंगे, क्योंकि मुंबई ने या तो कमबैक करना चाहेंगे और आरसीबी के पास लास्ट मैच जीत के एक अलग सा कॉन्फिडेंस गेन कर लिया है इनका टीम, मतलब ये भी जीतना चाहेंगे। तो अभी चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन मतलब प्लेयर बैटल्स की तरफ। यहाँ पर ज़्यादा खास कुछ नहीं है, लेकिन बुमराह को आपको हर मैच में यहाँ पर परफॉर्मेंस करते हुए देखने को मिलेंगे। जैसा कि यहाँ पर आप देखिए, विराट कोहली बुमराह के अगेंस्ट थोड़ा स्ट्रगल है, चार बार आउट कर चुके हैं आईपीएल में। मैं मैक्सवेल बुमराह के अगेंस्ट आठ बार आउट हो चुके हैं अभी तक। जब ये पंजाब के लिए खेलते थे तब भी आउट हुए और आरसीबी के लिए जब खेलते थे तब भी आउट हुए। रोहित शर्मा हर्षल पटेल के अगेंस्ट तीन बार आउट हो गए हैं। बात करें कायरन पोलार्ड की, इसका रिकॉर्ड आरसीबी के अगेंस्ट अच्छा है, लेकिन ये हसरंगा के सामने तीन बार आउट हुए हैं। जैसा कि ये इंटरनेशनल में भी हो सकता है तीन बार आउट हुए हैं, लेकिन आईपीएल के अंदर नहीं। बात करते हैं फैंटेसी की टिप्स की, तो फ्रेंड्स आपको पता है ज़्यादा से ज़्यादा डेथ बॉलर्स को लेना है, जैसा कि मुंबई की तरफ से आपको हो रहे हैं बुमराह और डैनियल सैम्स, लेकिन अभी देखते हैं इस मैच में कौन डेथ डाले। और आरसीबी की तरफ से आपको हो गए हैं सिराज और हर्षल पटेल, साथ में आकाशदीप भी पिछला मैच में एक ओवर डाल देता था। तो आप ये ध्यान में रखना पड़ेगा कि आपको कि कौन से प्लेयर डेथ में डाल रहे हैं, तो ये प्रेडिक्ट करके आप टीम बनाइए कि कौन से प्लेयर डेथ में बॉलिंग करेंगे। और प्लेयर को रोटेशन कीजिए ग्रैंड लीग में, जैसे हम आपको सारे वीडियो में ही बताते हैं कि बीस टीम जिन जिन भाई ने बीस टीम बना रहे हो उनको कि इलेवन प्लेयर्स को बनाओ एक टीम, शॉर्ट लीग का स्मॉल लीग का एक टीम बनाओ, फिर उसके मतलब एक या दो प्लेयर्स को रोटेशन करो, रोटेशन करते हुए बीस टीम बनाओ। साथ में कैप्टन और वाइस कैप्टन को भी एक आध टीम पर स्वाइप कर लेना कि कैप्टन को वाइस कैप्टन बना दिया जाए और वाइस कैप्टन को कैप्टन बना दिया जाए, ऐसे करके बीस टीम बनाओ और ग्रैंड लीग ज्वाइन करो। बात करते हैं स्मॉल लीग की सेफ कैप्टन और वाइस कैप्टनसी चॉइस की, तो यहाँ से ईशान किशन फाफ डु प्लेसी हो गए, रोहित शर्मा भी है सेफ वाइस कैप्टन किसी का और कैप्टनसी की चॉइस पर, क्योंकि इन्होंने भी अच्छा कर सकता है। सूर्य कुमार यादव तो आपके पास हंड्रेड परसेंट मतलब पीक हो जाएंगे, विराट कोहली भी है, यहाँ पर हसरंगा भी है। तो ये छः प्लेयर्स हमने जिनको बताया है, इसको आप स्मॉल लीग की कैप्टन और वाइस कैप्टन ऑप्शन में जरूर ट्राई कीजिएगा। ग्रैंड लीग पिक्स की बात करें, यहाँ से पोलार्ड आपके लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन रहेगा ग्रैंड लीग पर। शाहबाज अहमद जैसे कि पिछला मैच में एक धुआंधार परफॉर्मेंस देकर गए। उसके बाद आएंगे David Willey, Bumrah, Dewald Brevis और डीके। अगर डीके मतलब सेकंड इनिंग्स का बैटिंग आए आरसीबी की तो यहाँ पर वो अच्छा कर सकता है। बात करें डेवाल्ड ब्रेविस की, अगर ये फिर से वन डाउन आए पिछला मैच की तरह तो ये भी एक अच्छा खासा स्कोर कर, कर सकते हैं। लेकिन पिछला मैच में क्या हुआ था कि इन्होंने एक मतलब बुरी तरीके से स्टंपिंग हो गए थे, नहीं तो इन्होंने अठारह गेंद पर उनतीस रन बनाकर गए थे, एक अच्छा स्ट्राइक रेट के साथ खेले थे, तो इसलिए इनके ऊपर भी भरोसा है, ये भी अच्छा कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर देना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर देना आप अगर आप चैनल पर नए हो तो, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना कि आने वाले सारे वीडियोस को आप पहले देख सकें, और साथ में अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो शेयर भी कर देना। तो चलिए अभी dream11 की तरफ एक टीम बनाते हुए हम देखेंगे यहाँ पर क्रेडिट इशू आए हैं क्या नहीं या कैसा रहता है। तो ये विकेट कीपिंग ऑप्शन में बात करें, यहाँ से ईशान किशन है, दिनेश कार्तिक है और अनुज रावत भी है। तो इन तीनों ऑप्शन में से आपके पास सबसे सेफ बन जाएंगे यहाँ से ईशान किशन। तो क्रेडिट सेवर के तौर पे आप यहाँ से अनुज रावत को भी ले सकते हो, क्योंकि अपनी टीम की तरफ से ये ओपनिंग कर रहा है, और साथ में अगर आपको सेकंड इनिंग्स में आरसीबी की बैटिंग आए तो दिनेश कार्तिक को भी जरूर रख लेना। अभी फिलहाल हमारे टीम पर ईशान किशन आएंगे और बैटिंग सेक्शन के हम पिक करेंगे Faf du Plessis, Glenn Maxwell, Surya Kumar Yadav और साथ में विराट कोहली, सॉरी विराट कोहली को पिक करेंगे। रोहित शर्मा को आप चाहे तो विराट कोहली की जगह ले सकते हो, क्योंकि ज़्यादा क्रेडिट होने के बावजूद हमने रोहित शर्मा को ड्रॉप कर रहा है अभी। अगर हम की हम कंडीशन देखते हुए जब टीम बनाएंगे तभी हम अगर चाहे तो यहाँ से तिलक वर्मा को भी टीम में ले सकते हैं, क्योंकि आठ क्रेडिट में ये बहुत ही अच्छे ऑप्शन है जो कि आपको अच्छे पॉइंट दे सकते हैं, क्योंकि मिडिल ऑर्डर में ये एक मतलब ट्रस्टवर्दी प्लेयर जिनको बोलते हैं, एक बहुत ही अच्छा प्लेयर है, अच्छा पॉइंट सबको दे सकते हैं। यहाँ से हमारे टीम पर रहेंगे ऑलराउंडर की तरफ से वानिंदु हसरंगा, यहाँ से ड्यूअल बेबिस, ये दो प्लेयर्स को हम पिक करेंगे, क्योंकि ड्यूअल बेबिस को लेने का ये मतलब है क्योंकि ना अगर नंबर थ्री के थ्री पे आके थोड़ा हिटिंग कर ले तो अच्छा पॉइंट सबको दे देंगे, साथ में एक दो कैच पकड़ के अच्छे पॉइंट देंगे और साथ में ये आठ क्रेडिट का एक प्लेयर है, तो इसलिए इसको आपकी टीम पर रखना चाहिए। अभी बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन की, तो यहाँ से हमारे टीम पर रहेंगे हर्षल पटेल, बुमराह, यहाँ पर टाइमल मिल्स और साथ में रहेंगे मोहम्मद सिराज। तो ये फिलहाल हमारे लिए एक डेमो टीम रहेंगे। तो यहाँ से हमारे कैप्टन रहेंगे फाफ डुप्लेसी और वाइस कैप्टन रहेंगे ईशान किशन। तो एक बार आपको टीम प्रीव्यू दिखा देता हूँ। तो यहाँ से हमारे टीम पर है फिलहाल ईशान किशन है, Virat Kohli, Glenn Maxwell, Faf du Plessis, Surya Kumar Yadav, Hasaranga, Dewald Brevis, Harshal Patel, Bumrah, Tymal Mills और इनमें मोहम्मद सिराज। तो यहाँ से आप चाहे तो स्मॉल लीग पर मैक्सवेल और कोहली और सूर्या, हसरंगा और बुमराह और हर्षल पटेल, इनको भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो क्योंकि इन्होंने भी सेफ है। हर्षल और बुमराह दोनों मिलकर डेथ में डालेंगे तो इनको भी अगर आप चाहे तो कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हो। ग्रैंड लीग में आप ट्राई कीजिए टाइमल बेबिस को, डिवाल बेबिस को, यहाँ से सिराज को और सा-, साथ में यहाँ पर पोलार्ड को भी आप ट्राई कर सकते हो। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और फाइनल टीम के लिए आप टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाइए, हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन हो जाइए टेलीग्राम पर। एक अच्छा सा टीम बनाइए और साथ में बहुत सारा विनिंग कीजिए। Thank you so much, all the best.